हेलो दोस्तों, उम्मीद करता हूं आप सभी अच्छे होंगे। BAMS AYUR GYAN के यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। अगर आप हमारे चैनल में नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे हमारे द्वारा दी गई वीडियो आप तक आसानी से पहुंच सके। साथ ही हमारे TELEGRAM channel से भी जुड़ें, जहां आप हमसे बीएमएस की नोट्स, बुक्स आदि पीडीएफ के रूप में प्राप्त कर सकते हैं। आपको हमारे TELEGRAM channel, Facebook ID, Instagram ID की लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी जाएगी। तो दोस्तों आज ही हमसे जुड़ें। BAMS AYUR GYAN for BAMS notes and study materials.
Hello friends, BAMS AYUR GYAN के यूट्यूब चैनल के आज के इस वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूं। आज का हमारा टॉपिक है चरक संहिता चिकित्सा स्थान का आठवां अध्याय राजयक्ष्मा चिकित्साध्याय। तो चलिए शुरू करते हैं आज का यह टॉपिक। अब हम सबसे पहले बात करेंगे कि आज के इस अध्याय में हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं। तो आज हम पर्याय, निदान, पूर्व रूप, संप्राप्ति, भेद, भेदानुसार लक्षण, चिकित्सा एवं राजयक्ष्मा में प्रयोग होने वाले योग एवं औषधि के बारे में जानेंगे। तो सबसे पहले हम बात करते हैं पर्याय की। राजयक्ष्मा का पर्याय बताया गया है क्रोध, यक्षमा, ज्वर, रोग, दुख। कहीं-कहीं इसे राजा का रोग भी कहा जाता है। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा के निदान के बारे में। तो राजयक्ष्मा के चार प्रमुख कारण बताए गए हैं। पहला आया था बलम आरंभ यानी कि साहस, दूसरा वेग संधारण, तीसरा क्षय, चौथा विषमासन। यदि बात करें हम साहस की तो इसमें अपनी शक्ति से अधिक भार उठाना, साहसजन्य कोई कार्य करना या फिर अपने से अधिक बलवान से युद्ध करना आदि बताया जाता है। यदि बात करें हम वेग संधारण की तो अपान वायु या फिर मलमूत्र पुरुष के वेगों को रोकना वेग संधारण जन्य के अंतर्गत बताया गया है। यदि बात करें हम क्षय की तो इसमें धातु क्षय या फिर ओज क्षय बताया जाता है। यदि बात करें हम विषमासन की तो इसमें विषम तरीके से बैठना या फिर विषम आसन करना बताया जाता है। यह भी बात राजयक्ष्मा के निदान के बारे में। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा के पूर्व रूप के बारे में। तो आचार्य चरक ने राजयक्ष्मा में प्रतिश्याय, दौर्बल्य, दोष दर्शन, घृणा, बल मांस क्षय, स्त्री मध्य मांस प्रियता बताया है। यह भी बात राजयक्ष्मा के पूर्व रूप के बारे में। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा की संप्राप्ति के बारे में।
राजयक्ष्मा की संप्राप्ति दो चरणों में बताई गई है। पहला विस्मासन वेगधारण, क्षय साहस यानी कि जो निदान के रूप में है। दूसरा विकृष्ट हेतु, सन्निकृष्ट हेतु। तो सबसे पहले हम बात करेंगे कारण के भेद से। तो विस्मासन या वेगधारण, क्षय और साहस। पहले हम बात करेंगे विस्मासन वेगधारण से। तो विस्मासन एवं वेगधारण से वात का प्रकोप हो जाता है, जिसके कारण कफ प्रधान त्रिदोष का प्रकोप होता है। जैसा कि राजयक्ष्मा त्रिदोषज व्याधि बताई गई है, तो इसके अंतर्गत कफ प्रधान त्रिदोषों का प्रकोप होता है, जिसके कारण स्रोतो अवरोध हो जाता है। स्रोतो अवरोध होने के कारण शरीर में पोषण का अभाव हो जाता है। पोषण के अभाव के कारण अनुलोम क्रम में धातुओं का क्षय होने लगता है। अनुलोम क्रम का अर्थ है कि रस से शुक्र तक की जो सातों धातुएं होती हैं, उनका प्रथम रस धातु से द्वितीय रक्त यानी कि रस नहीं बन पाता है, जिसके कारण रक्त नहीं बन पाता है। रक्त न बनने के कारण नीचे की बची हुई पांचों धातुएं नहीं बन पाती हैं। यह हो गया आपका अनुलोम क्रम क्षय। अनुलोम क्रम क्षय होने के कारण शोष या राजयक्ष्मा की उत्पत्ति होती है। अब हम बात करें क्षय और साहस की, तो क्षय और साहस से शुक्र या ओज का क्षय हो जाता है, जिससे वात प्रधान त्रिदोष प्रकोपित हो जाता है। इसके कारण प्रतिलोम क्षय होता है। प्रतिलोम क्षय का अर्थ है नीचे की धातु यानी कि शुक्र के क्षय होने से मज्जा का क्षय, मज्जा के क्षय होने से अस्थि का क्षय आदि ऊपर की धातुओं का निरंतर क्षय होने लगता है, जिससे शोष या राजयक्ष्मा की उत्पत्ति होती है। अब हम बात करेंगे विकृष्ट हेतु या सन्निकृष्ट हेतु के बारे में। तो इसके अंतर्गत विकृष्ट हेतु में साहस, वेग धारण, क्षय या विषमासन के कारण शोष हो जाता है, जिससे राजयक्ष्मा की उत्पत्ति होती है। सन्निकृष्ट हेतु में संक्रमण होता है, संक्रमण के पश्चात उपसर्ग होता है दोषों का, जिससे राजयक्ष्मा की उत्पत्ति होती है। यह भी बात राजयक्ष्मा की दो चरणों की संप्राप्ति के बारे में। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा के भेद के बारे में। तो राजयक्ष्मा के भेद दो प्रकार से बताए गए हैं। पहला कारण भेद से, दूसरा लक्षण भेद से। यदि बात करें कारण भेद से, तो जो चार निदान बताए गए थे, चार कारण बताए गए थे, साहस जन, वेग संधारण जन, धातु क्षय जन, विस्मासन जन, यह चार प्रकार के राजयक्ष्मा कारण भेद से बताए जाते हैं। यदि बात करें हम लक्षण भेद से, तो इसके अंतर्गत पहला त्रिरूप, दूसरा षड़रूप, तीसरा एकादश रूप, यानी कि तीन रूप से, छह रूपों से, ग्यारह रूपों से राजयक्ष्मा बताया गया है।
अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा के भेदानुसार लक्षण के बारे में। तो सबसे पहले हम बात करेंगे लक्षण भेद से राजयक्ष्मा के लक्षण। इसे, इसके अंतर्गत हम बात करेंगे त्रिरूप के बारे में। तो आचार्य चरक ने राजयक्ष्मा के तीन रूप बताए हैं। पहला अंश पार्श्व अभिताप, दूसरा करपाद संताप, तीसरा ज्वर। यह भी बात त्रिरूप की। यदि बात करें षड्रूप की तो इसके अंतर्गत पहला कास, दूसरा ज्वर, तीसरा पार्श्वशूल, चौथा स्वरभेद, पांचवा अतिसार, छठा अरुचि बताया गया है। यदि बात करें एकादश रूप की तो इसके अंतर्गत कास, श्वास, ज्वर, अंशताप, पार्श्वशूल, शिरोरुजा, स्वरभेद, रक्तवमन, कफवमन, अतिसार, अरुचि बताया जाता है। अब हम बात करेंगे भेदानुसार लक्षण कारण भेद से। तो सबसे पहले बात करते हैं हम साहसजन के बारे में। तो इसके अंतर्गत सिरसूल, कास, अरुचि, अतिसार, कंठोध्वंस, स्वरभेद, पार्श्वशूल, जृंभा, उर्सूल, ज्वर, रक्तष्ठीवन बताया गया है। वेग संधारण जन से बात करें तो इसके अंतर्गत प्रतिसाय, स्वरभेद, आरोचक, कास, पार्श्वशूल, शिरशूल, अंशमर्द, ज्वर, अंगमर्द, अतिसार, वमन बताया गया है। यदि बात करें हम क्षयजन्य के बारे में तो प्रतिश्याय, ज्वर, अंगमर्द, कास, शिरोरुजा, अतिसार, श्वास, पार्श्वशूल, अरुचि, स्वरक्षय, अंशताप बताया गया है। यदि बात करें विषमासन जन्य की तो इसके अंतर्गत प्रतिश्याय, प्रसेक, कास, वमन, आरोचक, ज्वर, अंश अभिताप, रक्त अष्ठीवन, पार्श्वशूल, शिरशूल, स्वरभेद बताया गया है। यह भी बात भेदानुसार कारण भेद से लक्षणों के बारे में। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा की चिकित्सा के बारे में। तो आचार्य चरक ने बताया है राजयक्ष्मा त्रिदोषज होता है, इसलिए इसकी चिकित्सा दोष के बल अबल के अनुसार ही करनी चाहिए। उसके बाद आचार्य चरक ने बताया है कि राजयक्ष्मा के रोगी में विशेषकर विड बल की रक्षा करनी चाहिए, क्योंकि क्षय की अवस्था में पूरे शरीर का बल विड यानी कि पुरुष पर ही निर्भर रहता है। पुरुष की क्षय होने से राजयक्ष्मा का रोगी और अधिक पीड़ित हो जाता है, इसीलिए विड बल की रक्षा के लिए आचार्य चरक ने बताया है। यदि बात करें हम राजयक्ष्मा में संशोधन चिकित्सा की तो वह बलवान पुरुष या फिर रोगी की बल की परीक्षा कर स्नेहन, स्वेदन, मृदु वमन विरेचन, अनुवासन बस्ती एवं नस्य कर्म करने को बताया गया है। यदि बात करें हम संशमन चिकित्सा की, तो राजयक्ष्मा के अंतर्गत निदान परिवर्जन यानी कि निदानों का त्याग, घृत प्रयोग, क्षीर प्रयोग, मांस रस का सेवन, चूर्ण, अभ्यंग, उत्सादन, अवगाहन बताया गया है। मांस रस में लावा, तितिर, कुक्कुट आदि का मांस बताया गया है। और साथ ही साथ राजयक्ष्मा में जुगुप्सा चिकित्सा का भी उल्लेख आचार्य चरक ने किया है। यह भी बात राजयक्ष्मा की चिकित्सा के बारे में। अब हम बात करेंगे राजयक्ष्मा के प्रयोग होने वाले योग या औषधि के बारे में। योग की बात करें तो घृत में खर्जूर आदि घृत, दशमूल घृत आदि बताए गए हैं। क्षीर के अंतर्गत बलादि क्षीर, गौदुग्ध, अजादुग्ध आदि बताया गया है। यदि बात करें हम चूर्ण की तो सीतोपलादि चूर्ण, तालिस आदि चूर्ण, यवानी साड़ो चूर्ण का उल्लेख राजयक्ष्मा में आचार्य चरक ने किया है। Thank you so much for watching this video. अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक करें, कमेंट्स करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ हमारे Telegram channel, Facebook ID, Instagram ID से भी जुड़ें।